नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 30 June 2021 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज तीन इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो देखो हम मेंडेज प्रिंसिपल्स को डिस्कस करेंगे टॉर्चर से संबंधित। दूसरे नंबर पे हम ड्रोन अटैक से संबंधित इशू को डिस्कस करेंगे। हिंदू में तो देखो ये छोटा सा आर्टिकल है, लेकिन हम एक इंडियन एक्सप्रेस का और एक हिंदुस्तान टाइम्स का जो आर्टिकल है उनसे पॉइंट्स उठाएंगे और कॉम्प्रिहेंसिव ढंग से ये ड्रोन अटैक का इशू डिस्कस करेंगे। यहाँ पे ये जो आर्टिकल है ये टेररिज्म को डिफाइन करने से संबंधित है। इसमें देखो बहुत सारी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स हैं, मतलब ऑलमोस्ट पूरा जो आर्टिकल है वो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट से भरा हुआ है। तो कुछ जजमेंट्स को तो कोट किया जा सकता है आंसर में, लेकिन सारी की सारी तो काम के नहीं हैं। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो इस आर्टिकल से हम एक्सट्रैक्ट करके डिस्कस करेंगे। अगर ये ड्रोन अटैक वाले आर्टिकल की डिस्कशन लंबी चली तो फिर ये आर्टिकल कल डिस्कस करेंगे टेररिज्म वाला। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article police custody में टॉर्चर को रोकने के लिए मेंडेज प्रिंसिपल्स से संबंधित हैं। कौन से प्रिंसिपल्स? Mendez principles. आप GS paper 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। देखो, जब कोई भी law enforcement agency, for example police, किसी अपराध के एवज में आरोपी को गिरफ्तार करती है तो आरोपी से पूछताछ की जाती है। पूछताछ ये कंफर्म करने के लिए हुई है कि जिस पर्सन को गिरफ्तार किया गया है क्या वास्तव में उसने क्राइम किया है या फिर नहीं किया है। अगर किया है तो किस प्रकार से क्राइम किया गया, कौन से वेपन का इस्तेमाल किया गया, क्या मंशा थी, ये सब पता लगाने के लिए लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज आरोपियों से पूछताछ करती हैं। एज सच देखो, आरोपी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के द्वारा, मतलब पूछताछ की जाती है, इसमें कोई इशू नहीं है। लेकिन इशू क्या है, जब देखो पुलिस या किसी और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के द्वारा पूछताछ के दौरान आरोपी को मारा पीटा जाता है, बर्फ की सिल्ली पर बिठा दिया जाता है, पानी में सर डुबो दिया जाता है, या फिर दूसरे प्रकार की जो टॉर्चर टेक्निक्स हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है ताकि आरोपी को डराया धमकाया जा सके और उससे सच निकलवाया जा सके, इनसे दिक्कत है। ये सब क्या है? ये सब है टॉर्चर। राइटर का ये मानना है, देखो ये जो टॉर्चर की टेक्निक्स लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के द्वारा इस्तेमाल की जाती है ना, इनसे फायदे के बजाय नुकसान होता है। नुकसान क्या होता है वो अभी हम जानेंगे, और उसका अल्टरनेटिव क्या है, उसका अल्टरनेटिव राइटर देते हैं मेंडेज प्रिंसिपल्स। लेकिन अभी फिलहाल यहां पे एक एस्पेक्ट आप ये जानिए देखो, एक एक बात आपने सुनी होगी कि पुलिस के सामने अगर कोई आरोपी अपना क्राइम स्वीकार करता है, पुलिस के सामने अगर कोई आरोपी अपना कन्फेशन देता है कि क्राइम उसी ने किया है, तो ये जज के सामने मान्य नहीं है। यह आपको पता है, ये कानून है और सही भी है, क्योंकि पुलिस तो मारपीट के कन्फेशन जबरदस्ती ले सकती है आरोपी से, इसलिए पुलिस के सामने जो कन्फेशन दिया जाता है वो मान्य नहीं होता है। लेकिन देखो, इंडियन एविडेंस एक्ट सेक्शन 27 जो है ये अलाउ करता है कि पुलिस के सामने क्राइम में जो मटेरियल यूज हुआ उसकी रिकवरी से संबंधित अगर कोई कन्फेशन आरोपी के द्वारा दिया जाता है तो वो एडमिसिबल है, वो कोर्ट के सामने मान्य है। मैं फिर से बोलता हूं, सीधा सीधा अगर आरोपी पुलिस के सामने कन्फेशन देता है कि मैंने ये अपराध किया है, ये तो मान्य नहीं है, लेकिन इंडियन एविडेंस एक्ट सेक्शन 27 के अनुसार अगर रिकवरी ऑफ मटेरियल से संबंधित आरोपी कोई एडमिशन देता है, कन्फेशन देता है, तो वो कोर्ट में मान्य है। इसीलिए पुलिस के पास इंसेंटिव होता है मारने का, धमकाने का, पीटने का, टॉर्चर करने का, ताकि जबरदस्ती आरोपी से कन्फेशन लिया जा सके। कई बार तो देखो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के द्वारा आरोपी के सिग्नेचर ले लिए जाते हैं ब्लैंक पेपर पर, और उसके बाद कुछ भी लिख दिया जाता है कि जैसे ये हथियार यूज हुआ था क्राइम में और इसको यहाँ पे मैंने छिपाया है, और खुद ही एजेंसीज वो हथियार वहाँ पे प्लेस कर देती हैं। अब इसके बाद हम डिस्कस करते हैं एजेंसीज के द्वारा ये जो थर्ड डिग्री इन्वेस्टिगेशन की जाती है ना, यानी इन्वेस्टिगेशन के दौरान टॉर्चर किया जाता है आरोपी को, ये काउंटर प्रोडक्टिव क्यों है? सबसे पहला पॉइंट देखो, अगर आरोपी से एग्रेसिवली पूछताछ की जाती है, डराया धमकाया जाता है, मारा पीटा जाता है, तो हो सकता है कि वो डर जाए बिल्कुल ही और उसकी जो मेमोरी है वो भी प्रभावित हो, फिर वो इंफॉर्मेशन रिकलेक्ट नहीं कर पाएगा जो उसने क्राइम के दौरान देखी हो या फिर नोटिस की हो। वो डर की सिचुएशन में सारी इंफॉर्मेशन नहीं याद कर पाएगा। दूसरा, अगर देखो ज़्यादा ही टॉर्चर किया जाता है तो टॉर्चर से बचने के लिए हो सकता है कि आरोपी कुछ भी इंफॉर्मेशन दे दे गलत सलत, और क्या करे, मतलब मारा पीटा जा रहा है तो क्या करे, वो अपना कन्फेशन कबूल भी कर सकता है कि चलो इस टॉर्चर से तो छुटकारा मिलेगा अगर मैं अपना अपराध स्वीकार कर लेता हूं, बाद में कोर्ट में जाके मुकर जाऊंगा। ऐसा बहुत बार होता है, पुलिस के सामने जो आरोपी है वो मान लेता है कि अपराध मैंने किया है, लेकिन कोर्ट में जाके मुकर जाता है। चलो हमने ये तो डिस्कस कर लिया कि कस्टडी में एजेंसीज के द्वारा पूछताछ के दौरान जो टॉर्चर किया जाता है ये काउंटर प्रोडक्टिव हो सकता है, इससे नुकसान भी हो सकता है। अब हम ये डिस्कस करते हैं कि डेटा क्या कहता है, क्या हमारे देश में थर्ड डिग्री मेथड्स का इस्तेमाल ज़्यादा होता है या कम होता है? बहुत ज़्यादा होता है।
देखो, साइंटिफिक एविडेंस के बावजूद कि इस प्रकार की टॉर्चर टेक्निक से नुकसान होता है, हमारे देश में पुलिस थर्ड डिग्री मेथड्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती है पूछताछ के दौरान। नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन का कहना है कस्टोडियल वायलेंस या फिर टॉर्चर हमारे देश में बिल्कुल नॉर्मलाइज हो चुका है, यानी रूटीन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और ज़्यादातर पुलिस वालों को ये लगता है कि पूछताछ के दौरान आरोपी को डराना, धमकाना, टॉर्चर टेक्निक्स, इसमें कुछ भी गलत नहीं है, इससे जल्दी पता लग जाता है कि आरोपी ने क्राइम किया है या फिर नहीं किया है। इवन फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट के जजेस से जब उनकी ओपिनियन पूछी गई तो अट्ठावन में से बारह जजेस ने कहा कि हाँ, इस प्रकार का रिस्क हमेशा रहता है कि पुलिस या फिर दूसरी जो एजेंसी है वो शॉर्टकट मेथड अपनाती है, थर्ड डिग्री मेथड्स का इस्तेमाल करती है जल्दी से रिकवरी एविडेंस प्राप्त करने के लिए। तो क्वेश्चन देखो ये उठता है कि जब डेटा जब ये कहता है कि कस्टोडियल टॉर्चर काउंटर प्रोडक्टिव भी हो सकता है, तो फिर पुलिस इतना रूटीन में पूछताछ के दौरान इन टॉर्चर टेक्निक्स का इस्तेमाल क्यों करती है? इसके पीछे देखो काफ़ी सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं। सबसे पहला तो देखो short supply of investigation officers. कई सारे देशों में, फॉर एग्जांपल यूएसए में, कस्टडी में पूछताछ के लिए स्पेशल इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स होते हैं, लेकिन आपको पता है इंडिया में तो ऐसा नहीं होता। इंडिया में तो सेम पुलिस ऑफिसर मल्टीटास्किंग होता है, एक ही समय में काफ़ी सारे काम परफॉर्म करता है और उनके पास समय कम होता है, काम का बर्डन ज़्यादा होता है, इसलिए वो इन्वेस्टिगेशन में स्पेशल स्किल हासिल नहीं करते हैं, उनकी स्पेशलाइजेशन नहीं होती है इन्वेस्टिगेशन में। दूसरा, वर्क प्रेशर काफ़ी ज़्यादा होता है, मतलब ऊपर से पॉलिटिशियंस का फ़ोन आएगा कि भैया इस केस में जल्द से जल्द मुझे रिजल्ट चाहिए ताकि जनता को दिखाया जा सके पुलिस काम कर रही है, मतलब सीनियर्स का बर्डन होता है, काफ़ी तरह का प्रेशर रहता है काम के दौरान, इसलिए पुलिस ऑफिसर भी जल्द से जल्द केस को निपटाने की कोशिश करते हैं और इसलिए वो गुस्से में आकर या फिर जैसे भी कहें शॉर्टकट अपना के टॉर्चर टेक्निक्स का इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट रीज़न तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, शुरुआत में हमने डिस्कस किया था, आपको याद होगा, Indian evidence act section 27 allow करता है अगर एजेंसी के सामने अपराधी के द्वारा या फिर आरोपी के द्वारा रिकवरी ऑफ मटेरियल से संबंधित कन्फेशन अगर दिया जाता है तो वो अलाउ होता है कोर्ट के सामने। इसलिए ये भी इंसेंटिवाइज करता है एजेंसीज को टॉर्चर टेक्निक्स अपनाने के लिए। लास्ट में दो और रीजंस भी हैं। एक तो देखो हमारे देश में Anti Touture कोई कानून नहीं है, टॉर्चर को रोकने के लिए हमारे देश में कोई भी कानून नहीं है। Next, United Nations Convention against torture, इसको इंडिया ने साइन तो किया उन्नीस सौ सत्तानवे में, लेकिन अभी तक इसे रेटिफाई नहीं किया जा सका है। तो ये हमने कुछ फैक्टर्स जाने जो कस्टोडियल टॉर्चर के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। अब क्वेश्चन ये उठता है किया क्या जाए, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहीं से निकल के आता है मेंडिज प्रिंसिपल्स का कंसेप्ट। ये जो जुआन मेंडिज है ना, ये former UN special rapporteur on torture है। रेपोर्टर का क्या मतलब होता है? रेपोर्टर देखो वो पर्सन होता है जो मीटिंग की प्रोसीडिंग्स के बारे में रिपोर्ट करता है। तो टॉर्चर पर जो यूएन की मीटिंग्स हुई, उन मीटिंग्स के दौरान क्या कुछ हुआ उनको रिपोर्ट करने का काम था इनका, जुआन ई मेंडेज का। तो इन्होंने प्रिंसिपल्स दिए। एक्चुअली मैं आपको बात बताऊं, आंसर में लिखने लायक नहीं है। नाइनटीन सेवेंटीज़ में अर्जेंटीना में मिलिट्री रूल था, तो उस दौरान इनके ऊपर काफ़ी कस्टोडियल टॉर्चर हुआ था। ये कहते हैं कि देखो जब पूछताछ के दौरान टॉर्चर होता है ना, इतना बेकार लगता है। जिसके ऊपर टॉर्चर होता है वो सिर्फ मिनट मिनट की सोचता है, दुआ करता है कि शायद टॉर्चर करने वाला थक जाए, मतलब और ज़्यादा वो टॉर्चर ना करे, ऐसी ऐसी बातें सोचने लगता है वो पर्सन जिसके ऊपर टॉर्चर किया जा रहा है। ये कहते हैं अपने एक्सपीरियंस में कि जब मेरे ऊपर टॉर्चर हो रहा था ना, तो टॉर्चर करने वाले जो एजेंसीज के लोग थे वो दिन में दो तीन बार डॉक्टर को बुलाते थे और सिर्फ ये पूछने के लिए डॉक्टर से कि क्या इसके ऊपर अभी और भी टॉर्चर किया जा सकता है। ये कहते हैं बहुत से ऐसे लोग जिनके ऊपर टॉर्चर किया जाता है वो देखो उसके बाद कभी अपनी नॉर्मल लाइफ जी ही नहीं पाते, और इनमें से काफ़ी लोग तो देखो निर्दोष होते हैं। मतलब दो कैटेगरीज में आप डिवाइड कीजिए ना, एक तो उन लोगों के ऊपर टॉर्चर होता है जिन्होंने अपराध किया है और एविडेंस प्राप्त करने के लिए टॉर्चर किया जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ वो भी लोग हैं जो सिर्फ आरोपी हैं, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया जाता है, लेकिन बाद में पता लगता है कि वो पर्सन पूरी तरह से निर्दोष था, लेकिन टॉर्चर तो हो चुका, उसकी ज़िंदगी तो ख़राब हो गई, मेंटली वो इतना ज़्यादा एग्जॉस्ट हो गया कि वो अपनी आने वाली जो लाइफ है नॉर्मल ढंग से जी ही नहीं पाया। जैसे देखो एक मूवी है, न्यूयॉर्क मूवी है, जब 2001 में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे हमला हुआ था ना, उसके बाद यूएस की एजेंसीज ने बहुत सारे निर्दोष लोगों को भी पकड़ लिया, उनको ये समझ के कि ये भी कहीं ना कहीं उस अपराध में संलिप्त थे। बहुत सारे ऐसे लोग थे 1200 के आसपास, कई महीनों तक उन पर टॉर्चर चलता रहा चलता रहा, और इसको लेके यूएसए को यूएसए का काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म भी हुआ था। खैर मेंडिज प्रिंसिपल्स की हम बात कर रहे थे, तो जुआन मेंडिज ये प्रिंसिपल्स देते हैं जिनके अनुसार पूछताछ होनी चाहिए। कई सारे इनके प्रिंसिपल्स हैं, जैसे ये बोलते हैं कि देखो जो पूछताछ करने वाला इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है ना, वो आरोपी से पहले रेपो इस्टाब्लिश करें, मतलब एंजाइटी ना हो किसी भी प्रकार की उस पर्सन को जिसको गिरफ्तार किया गया है, ताकि वो बिल्कुल नॉर्मल ढंग से इंफॉर्मेशन को रिकलेक्ट कर सके बिना किसी दबाव में आए। और आमतौर पे पुलिस या फिर दूसरी एजेंसीज जो ये मान लेती हैं, पहले से प्रेजुडाइज्ड होती हैं कि अपराध तो इसी ने किया है, सिर्फ पता लगवाना है, इससे कन्फेशन लेना है। इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज को पहले से प्रेजुडाइज नहीं होना चाहिए, उनको ओपन रहना चाहिए कि वो सामने वाला यानी आरोपी जो नैरेटिव देगा वो भी तो सही हो सकता है, इसके लिए ओपन रहना चाहिए एजेंसीज को। और क्या क्या बातें हैं इन प्रिंसिपल्स में, जैसे प्रॉपर ट्रांसपेरेंसी रहनी चाहिए कि आरोपी से किस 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 इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने पूछताछ की, कब कब की, और वीडियो रिकॉर्डिंग होनी चाहिए। और अगर कोई कंप्लेंट आती है तो उसको एड्रेस करने के लिए प्रॉपर मैकेनिज्म होना चाहिए कि मेरे ऊपर कस्टोडियल टॉर्चर हुआ है। नेक्स्ट प्रिंसिपल, इन्वेस्टिगेशन किसी प्रोफेशनल के द्वारा होनी चाहिए जिसने इन्वेस्टिगेशन की मतलब पूछताछ की, स्पेशल स्किल्स हासिल की हो, उसके पास स्पेशलाइजेशन हो, ह्यूमन राइट्स का वायलेशन नहीं होना चाहिए पूछताछ के दौरान। तो ये सारे प्रिंसिपल्स हैं। आर्टिकल में वैसे इन प्रिंसिपल्स को ज़्यादा डिटेल से डिस्कस किया नहीं गया है, सिर्फ मेंडेस प्रिंसिपल्स का नाम है। लेकिन ये जो स्क्रीनशॉट है जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो ये यूएन की वेबसाइट से है। लास्ट में कंक्लूजन में यही कहा जाता है कि विभिन्न देशों की सरकारों को इन मैंडेज के इन मैंडेज प्रिंसिपल्स के आधार पर कानून बनाना चाहिए ताकि पूछताछ के दौरान आरोपियों पर किसी प्रकार का कोई टॉर्चर ना हो, क्योंकि ये काउंटर प्रोडक्टिव भी साबित हो सकता है। और अभी तो एम्पिरिकल एविडेंस है कि और दूसरे अल्टरनेटिव मेथड्स मौजूद हैं, फॉर एग्जांपल यही मैंडेज प्रिंसिपल्स जिनकी सहायता से पूछताछ की जा सकती है आरोपियों से। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया, चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल ड्रोन अटैक्स से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड और जीएस पेपर थ्री के इन टॉपिक्स से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। कंटेक्स्ट क्या है? हाल ही में देखो जम्मू एयरफोर्स स्टेशन में ड्रोन के द्वारा अटैक हुआ, दो ब्लास्ट हुए। एक ब्लास्ट तो ओपन एरिया में हुआ और दूसरा जो ब्लास्ट था वो एक छत के ऊपर हुआ और छत को नुकसान पहुंचा। जाहिर तौर पर आतंकवादियों का निशाना एयरक्राफ्ट थे, लेकिन फॉर्चुनेटली किसी भी एयरफोर्स की एसेट को नुकसान नहीं पहुंचा ज़्यादा इस अटैक में। अगर देखो बॉम्ब ब्लास्ट से एयरक्राफ्ट को नुकसान पहुंचता तो सोच के देखिए कितना बड़ा नुकसान हो जाता। लेकिन देखो इससे एक बहुत बड़ा खतरा इमर्ज होके आता है कि आतंकवादियों के द्वारा भविष्य में भी ड्रोन का इस्तेमाल किया जा सकता है अटैक कैरी आउट करने के लिए। ये तो एक बहुत बड़ा इशू है, इसीलिए प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में हाल ही में एक मीटिंग भी ऑर्गेनाइज हुई कि कैसे इस थ्रेट से निपटा जाए। देखो वैसे आतंकवादियों के द्वारा ड्रोन का इस्तेमाल जो किया गया है हमले के लिए, अटैक के लिए, ये कोई नई चीज़ नहीं है। और इंडिया में जो सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स हैं, जो सिक्योरिटी से संबंधित मामलों पर लिखते हैं, उन्होंने भी ये आशंका जताई थी कि आज नहीं तो कल हमारे देश में भी आतंकवादी जो हैं वो ड्रोन का इस्तेमाल करेंगे अटैक को कैरी आउट करने के लिए। सबसे पहले तो देखो 2016 में इस्लामिक स्टेट के आतंकियों के द्वारा ड्रोन का इस्तेमाल किया गया था। इसके बाद 2018 में सीरियन रिबल्स ने ड्रोन का इस्तेमाल किया था। रशियन जो एसेट्स थी, रशियन एयरफोर्स कंडक्ट कर रही थी सीरिया में, तो रशियन एसेट्स पर हमला करने के लिए सीरियन रिबल्स ने ड्रोन का इस्तेमाल किया था। वेनेजुएला के राष्ट्रपति ने भी दावा किया कि मेरे ऊपर ड्रोन की सहायता से हमला हुआ। इसके अलावा जो यमन में हौथी रिबल्स हैं उन्होंने दावा किया कि हमने सऊदी अरेबिया में जो अरामको कंपनी है, सऊदी अरेबिया की नेशनल ऑयल कंपनी है अरामको, इनकी एसेट्स पर हमने अटैक किया, जिसकी वजह से अरामको कंपनी के जो ऑपरेशंस हैं वो बाधित हुए। और आपको याद होगा तो एक दो साल पहले हमने इस इश्यू से संबंधित डिटेल में आर्टिकल भी डिस्कस किया था। खैर, ये सब एग्जाम्पल्स हैं और अब हमारे देश में भी ड्रोन से अटैक हुआ है तो ये काफ़ी गंभीर विषय विषय है। अगर देखो ड्रोन अटैक्स से संबंधित कंसर्न्स की हम बात करें, सबसे पहला कंसर्न तो ये है, जो ये ड्रोन्स हैं इनको देखो किसी भी Environment में इस्तेमाल किया जा सकता है। पहाड़ हैं, नदियां हैं, कहीं पर भी इनको इस्तेमाल किया जा सकता है अटैक कैरी आउट करने के लिए। दूसरा कंसर्न ये है, ये जो ड्रोन हैं ये काफ़ी नीचे उड़ते हैं, नीचे उड़ते हैं इसलिए रडार में डिटेक्ट नहीं होते ये ड्रोन्स। पिछले दो तीन सालों में लगातार पाकिस्तान के द्वारा, पाकिस्तान बेस्ड जो एजेंसीज हैं या फिर टेरर आउटफिट्स हैं, उनके द्वारा ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है इंडियन टेरिटरी में हथियार, गोला बारूद, ड्रग्स, इन सब की स्मगलिंग के लिए। नेक्स्ट कंसर्न, देखो जब कोई थ्रेट डिटेक्ट ही नहीं होगी तो फिर एंगेज कैसे होगी, मतलब डिटेक्ट करना मुश्किल है, इसलिए उस थ्रेट से एंगेज करना भी मुश्किल है। नेक्स्ट कंसर्न, आतंकवादियों के लिए जो ड्रोन का इस्तेमाल करेंगे अटैक को कैरी आउट करने के लिए, कॉस्ट बेनिफिट देखो उनकी फेवर में है। वैसे आतंकवादी हमला करते हैं तो उन्हें जान का खतरा होता है, लेकिन ड्रोन से तो देखो वो दूर बैठे अटैक को कैरी आउट कर सकते हैं और उनकी जान का जो रिस्क है वो कम हो जाएगा, तो आतंकियों को इससे फायदा होगा। और एजेंसीज की अगर बात करें तो वो देखो अगर मिसाइल का इस्तेमाल करते हैं ड्रोन को उड़ाने के लिए तो भी एजेंसीज के लिए फ़ायदे की बात नहीं है, क्योंकि ड्रोन तो कितने का आता है, जो वीडियो बनाने के लिए ड्रोन होता है वो तो बहुत सस्ता हो जाता है, चार पाँच हज़ार का ठीक ठाक आ जाता है। लेकिन मान लीजिए कि जिस ड्रोन से अटैक किया गया है ये थोड़ा महंगा था, पचास हज़ार रुपये का था, मिसाइल तो देखो कितने करोड़ों की आती है। तो इसलिए बाद में इस आर्टिकल में हम डिस्कस भी करेंगे कि एक ड्रोन को उड़ाने के लिए दूसरे सस्ते मेथड्स का इस्तेमाल करना होगा एजेंसीज को।
ऐसा नहीं ना कि आतंकवादियों का सिर्फ पचास हज़ार रुपये गए, सरकार के यानी हमारी मिलिट्री के पचास करोड़ रुपए की एक मिसाइल लॉन्च कर दी एक पचास हज़ार के ड्रोन को उड़ाने के लिए। इसको देखो आप हमास और इजराइल के बीच फाइट से लिंक कीजिए। आपको पता है गाजा पट्टी से हमास के द्वारा रॉकेट लॉन्च किए जाते हैं इजरायली टेरिटरी के ऊपर। अब देखो हमास वालों को यह पता है कि इजराइल के पास एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, लेकिन फिर भी वो रॉकेट लॉन्च करते हैं और बहुत ज़्यादा लॉन्च करते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें एक बात का पता है कि हमारा तो एक रॉकेट जो है वो सस्ता सा पड़ता है, लेकिन एक रॉकेट को रोकने के लिए इजराइल का जो एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम जो मिसाइल लॉन्च करता है ना, वो बहुत महंगी होती है। तो कॉस्ट बेनिफिट जो है वो हमास के पक्ष में है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा रॉकेट लॉन्च करते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि इजराइल का काफ़ी ज़्यादा खर्चा होगा और इससे इजराइल की जो Economy है वो सकते में आएगी। तो हमें भी इस पॉइंट को समझना होगा और उसी के हिसाब से एंटी ड्रोन टेक्निक को डेवलप करना होगा। लास्ट में हम ये डिस्कस करेंगे, फिलहाल इसे कंप्लीट करते हैं। ड्रोन अटैक के और कौन-कौन से कंसर्न्स हैं। देखो ड्रोन का इस्तेमाल किया जा सकता है weapons of mass destruction supply करने के लिए। जैसे पाकिस्तान में बैठे जो आउटफिट्स हैं वो इंडिया में आतंकवादियों को weapons of mass destruction deliver कर सकते हैं। वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन में तीन तरह के वेपन्स आते हैं, न्यूक्लियर वेपन्स, बायोलॉजिकल वेपन्स और केमिकल वेपन्स। तो ये भी खतरा है। एक लास्ट पॉइंट ये है, देखो अभी जो अरेंजमेंट्स है ना, जैसे missile technology control regime, Wassenaar arrangement, ये जो अरेंजमेंट आए थे ये इसलिए आए थे, ये एग्रीमेंट्स इसलिए साइन हुए थे, ऐसी टेक्नोलॉजी जिसका वेपन के तौर पर यानी हथियार के तौर पर इस्तेमाल हो सकता है, वो टेक्नोलॉजी ज़्यादा लोगों के हाथों में ना आए, ज़्यादा देशों के हाथों में ना आए, ये इंश्योर करने के लिए ये सारे एग्रीमेंट्स आए थे, जैसे NSG, Wassenaar arrangement, Australian group, MTCR। लेकिन देखो ये सारे जो ग्रुप्स या फिर अरेंजमेंट्स हैं ये ड्रोन अटैक को एड्रेस नहीं करते हैं, क्योंकि तब तो ड्रोन होते ही नहीं थे जब ये सारे एग्रीमेंट्स साइन हुए थे। तो ये भी एक कंसर्न है कि फिलहाल कोई इंटरनेशनल एग्रीमेंट या फिर इंटरनेशनल कन्वेंशन है नहीं इस प्रकार के ड्रोन अटैक्स को रोकने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट एस्पेक्ट एथिकल कंसर्न से संबंधित भी है, लेकिन देखो इस पे तो एक बड़ी डिस्कशन बनती है, सिर्फ दो पॉइंट्स निकल के आते हैं आज के आर्टिकल से, ये नाकाफ़ी हैं। दो पॉइंट्स ये हैं, क्या ड्रोन्स को अलाउ किया जा सकता है किसी इंसान को मारने के लिए? क्या युद्ध में मशीन जो है वो मैन का स्थान ले सकती है लड़ाई में? देखो कुछ भी हो, ये बात सही है कि किसी देश की आर्मी पर बहुत बार ऐसा होता है कि आरोप लगते हैं कि इन्होंने ह्यूमन एट्रोसिटीज़ की, लेकिन बहुत बार ऐसा भी होता है कि जब दो देशों की जंग होती है, एक देश का सिपाही दूसरे देश के सिपाही की जान बचाता है, ये मान के कि हम दोनों तो अपनी अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं, अभी वो प्रिजनर ऑफ वार है, तो लेकिन मशीन ये सब नहीं सोचेगी। जितना कंपैशन के साथ एक सोल्जर सोच सकता है, मशीन के अंदर वो कंपैशन नहीं होगा। तो क्या ये एथिकल है कि मशीन को अलाउ किया जाए एक मैन की हत्या करने के लिए? क्या ये एथिकल है कि युद्ध के दौरान मशीन जो है वो एक सोल्जर का स्थान ले ले? तो ये दो तीन एथिकल कंसर्न है, लेकिन इस पर तो डिटेल डिस्कशन बनती है, Ethics में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। खैर मुद्दे पे आते हैं, मतलब इस आर्टिकल में सिक्योरिटी एस्पेक्ट्स पे ज़्यादा फोकस करते हैं। अभी इंडिया में क्या रूल्स हैं इस प्रकार के ड्रोन अटैक्स को रोकने के लिए? देखो, director general of bureau of civil aviation security, इनके द्वारा एक कमेटी को चेयर किया गया था और रिकमेंडेशंस दी गई थी, और उन रिकमेंडेशंस के बाद सिविल एविएशन मिनिस्ट्री ने national counter rogue drone guidelines 2019 जारी की। इन गाइडलाइंस में यह सजेस्ट किया गया था वो प्लेसेस जो क्रिटिकल नेशनल इंपॉर्टेंस के हैं, जैसे ये एयरफोर्स स्टेशन या फिर न्यूक्लियर पावर प्लांट, यहां पर देखो primary and passive detection techniques का इस्तेमाल किया जाए, जैसे रडार, रडार तो डिटेक्ट नहीं करते लेकिन specialised radar, radio frequency detectors, electro optical and infrared cameras, इनका इस्तेमाल किया जाए ड्रोन्स को डिटेक्ट करने के लिए। इसके अलावा soft kill and hard kill measures का इस्तेमाल किया जाए, जैसे ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स होने चाहिए इन क्रिटिकल नेशनल इंपॉर्टेंस के सेंटर्स के पास कि ड्रोन की रेडियो फ्रीक्वेंसी को जैम किया जाए सके। इसके बाद ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम स्पूफर्स, इनका इस्तेमाल किया जाएगा ड्रोन को धोखा देने के लिए। मतलब अगर आतंकवादी लोकेशन फिल करेंगे तो गलत लोकेशन दिखाएगा वो एयरफोर्स स्टेशन की। ड्रोन कैचिंग नेट्स, इनको भी इंस्टॉल करने के लिए सजेशन दिया गया था इन गाइडलाइंस में। इसके बाद देखो ड्रोन के लिए पिछले साल रूल्स भी आए, अनमैन्ड एयरक्राफ्ट सिस्टम रूल्स 2020। इन रूल्स में ड्रोन के ऑपरेशंस के लिए एक फ्रेमवर्क तैयार किया गया था कि किस पर्पज के लिए किस हाइट पर ड्रोन उड़ाया जा सकता है, किससे परमिशन लेने की आवश्यकता है, डिटेल से इन रूल्स में सब कुछ लिखा हुआ है। लेकिन देखो ये तो ऑफकोर्स आतंकवादी अगर ड्रोन का इस्तेमाल करेंगे तो वो तो मिसयूज करेंगे ना, उन गाइडलाइंस को धता बताएंगे, इग्नोर करेंगे। लास्ट में दो और वेपन्स की बात की जाती है ड्रोन से निपटने के लिए। एक तो देखो डीआरडीओ ने anti drone direct energy weapon system develop किया है। दो अलग अलग तरह के हैं, एक में 10 किलोवाट लेजर का इस्तेमाल होता है 2 किलोमीटर की रेंज में एरियल टारगेट से एंगेज करने के लिए, और दूसरा ये जो anti drone direct energy weapon है इसमें 2 किलोवाट लेजर का इस्तेमाल होता है 1 किलोमीटर की रेंज में ड्रोन जैसे टारगेट को उड़ाने के लिए। अभी सिर्फ ये डेवलप हुए हैं, मास स्केल पे इनका प्रोडक्शन होना स्टार्ट नहीं हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट है स्मैश 2000 प्लस।
स्मैश 2000 प्लस ये इजरायली टेक्निक है, computerised fire control and electro optic sights हैं। इनको गन और राइफल के ऊपर लगाया जाता है ताकि ड्रोन जैसी जो ये होस्टाइल थ्रेट्स हैं इनसे किसी भी कंडीशन में, चाहे डे कंडीशन है नाइट कंडीशन है, किसी भी कंडीशन में निपटा जा सके। लास्ट में कंक्लूजन में ये कहा जाता है, अब देखो जो ये ड्रोन अटैक हुए हैं इनके बाद ministry of civil aviation potentially drone संबंधी जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशन हैं उनको फिर से कंसीडर करेगी और ड्रोन को यूज़ करने के लिए जो रूल्स हैं वो आने वाले समय में और भी ज़्यादा स्ट्रिक्ट होने वाले हैं। आवश्यकता ये है कि इंडिया को लाइक माइंडेड कंट्रीज़ के साथ मिलके बेस्ट प्रैक्टिसेस को शेयर करना चाहिए। जैसे देखो ये वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, यूएसए, इजराइल, ये इनको भी ड्रोन का खतरा काफ़ी ज़्यादा है, ड्रोन अटैक का। तो इन देशों के साथ मिलकर इंडिया को काम करना चाहिए और बेस्ट प्रैक्टिसेस को शेयर करना चाहिए कैसे ड्रोन अटैक से बचा जा सकता है। तो ये हमने पूरा इशू डिस्कस किया ड्रोन अटैक से संबंधित। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.